हेलो एव्रिवन आइम निकल पांडे वेलकम यो आल तो माय चैनल दीम सिक्छा श्टुदेंट्स लास्ट सेशन में हमने वर्वल अप्लिटूट का पार्ट से एक समझा था जिसमें हमने क्लासिफिकेशन को कम्प्लिट किया था आज की सेशन में हम टाकशीट 4 यह रंकिंग और टाकशीट 5 यह लॉजिकल सेक्वेंस ऑवर्ड इसको कम्प्लिट करेंगे So guys start करते हैं आज का session So first question Rajeev ranks 7th from the top and 28th from the bottom in a class How many students are there in the class तो अब आपको बूला गया है कि जो Rajeev है वो उपर से 7th है and 28th है bottom से नीचे से bottom याने नीचे से ठीक है How many students are there in the class तो समझेगा एक line draw कर तो मैं So आप देख पा रहे होंगे Then आपको ये पता है कि Rajeev ranks 7th from the top तो Rajeev की rank कित्ती है 7th है कहां से Top से, यहां से Top से, ठीक है मतलब इसके बीच में कितने लोग रहे होंगे उसके उपर कितने लोग है 6 लोग, कितने लोग है 6 लोग ठीक, then एक चीज और पता है 28th from the bottom of class अब नीचे से कौन सी rank पर है 28th ओके Now मतलब 28th है मतलब कि इसके बीचे कितने लोग रहे होंगे 27 कितने लोग रहे होंगे 1 मत कितने लोग रहे होंगे 27 अब आप से पूछा How many students are there in the class तो गिल लेते हैं 28th तो 7th rank वाला ये तो एक count हो अग चुकि ये सेम ही एक ही की rank कि किसकी राजीब की तो इसको मैं count कर लेता हूँ अब राजीब के ऊपर side top में कितने लोग है 6 और नीचे कितने लोग है अब राजीब के 28th rank तो नीचे कितने होंगे 27 इसको जोल लीजे तो 27 और 1 28 प्लस 6 कितने हो गया 34 तो टोटल कितना है 34 तो आंसर क्या होना चाहिए 34 तो इस तरीके चाहिए क्वेशन को solve करना था आंसर क्या होगा 34 तो आंसर क्या आया है 34 आई होप आपको समझ में आ गया होगा ठीक है चलते हैं नेक्स क्वेशन की तरफ 35 तो इस तरफ प्लिश अब टेन प्लिश की बाद ही तो मैं 10 प्लिश भी क्रीट कर लेता हूं 1 एक सक्वेशन लेट मी टोफ वाशन इन लाइन ना 1 2 3 4 5 तो मैंने 10 positions ट्रॉटल पोजीशन किती ड्रॉट कर ली मैंने 10 ठीक है तो कितने लोग थे बॉइस किते थे 10 थे तो इसलिए मैंने 10 पोजीशन ट्रॉट कर ली सबस्क्राइब तो इसलिए पम ही ना क्या मैंने 10 लृठ द्रॉट इंट सकते तो नगा wp यॡद लाओ 4 अवा लीा था ऑ अले के आएंट से रखते अर ल väldigt थे 10 प्रॉट ट्रॉट बाल लाव 15 मुझा समधीं क्रॉट अधी जर्व फाहर ट्रॉट संद्र में शर्म श्बाष ए तो ना उइवान यहां पर ओगा ऐसा जब वह टू प्लेस खाहां से टिकरे गाघए अब लेप्ट मेरा कहा एगा इधर है तो मैं टू प्लेसे यहां कई से मुव किया हूँगा तो मैं मूव करूँगा 1,2 मतलब मैं पहले यहां था 9th position में ठीक है पहले मैं 9th position में था अब मैं किस में आ गया 7th position what was earlier position from the right end of the row अब earlier position पहले वो किस position में था 9th position में कहां से left end से ठीक है he became 7th from the left end पहले अगर वो 2 plays left की तरफ shift करता है तो कहां पहुच जाता है यहां से वो यहां shift किया तो किस में जाता है 7th position from the left end ठीक है now what was earlier position from the right of the row तो इसकी पहले position क्या थी right side से तो right side से अगर देखे तो second position first and then अगली second तो right side से कौन जी position होगी second तो answer क्या होना चाहिए second okay now next question number 6th three men a b c are standing in a queue there are five between a and b and eight between b and c if they are three ahead of c and twenty one behind a c के आंगे तीन लोग है और a के बहाइं में 21 लोग है तो what was the minimum number मैं नहीं नहीं था क्यों minimum कितने मैं मैं होगी क्यों मैं तो समझ येगा मैं यहां से start करता हूँ ठीक है now c के ahead में किते हैं मैं को यहां पर देखना है पहले मैं को एक ऐसा data line जो मेरा starting से तो c के कितने लोग आंगे हैं तीन लोग ठीक c के आंगे कितने लोग हैं तीन लोग now एक line थी B और C के बीच में कितने लोग है 8 लोग तो C और यहाँ पर मैं बना लेता हूँ B इसके बीच में कितने लोग है 8 लोग है then again A और B के बीच में कितने लोग है 5 लोग है B कहा है मेरा यहाँ पर sorry sorry so B कहा है यहाँ पर यह मेरा B है Now, C और B के बीच में भी कुछ लोग हैं, कितने लोग हैं? 5, तो मैंने ये बना लिए, C और B के बीच में कितने लोग हैं? 5, ठीक है? Now, तो यहां मेरा क्या हो गया? Sorry, A और B के बीच में कितने लोग हैं? 5, C और B के बीच में कितने लोग हैं? 5, B और C के बीच में कितने लोग and 21 behind a तो a के पीछे किते लोग होंगे 21 किते लोग होंगे 21 so 21 लोग behind a a के मतलब पीछे हैं अब आप rank count कर लीजे सबसे पहले मेरे c के आँगे किते लोग थे 3 फिर खुद c एक आदमी हो गया ठीक है जोड़ना किस-किस को यह फिर क्या करोगे आप 8 को जोड़ोगे ठीक है बीच में किते लोग थे 8 then b को मैंने जोड़ लिया जोगी single person है ठीक है then b और a के बीच में किते हैं 5 ठीक है a कितना हो गया 1 और plus a के पीछे किते लोग है 21 a के पीछे किते लोग है 21 सबको add कर लेता हूँ 3 1 4 8 4 12 13 5 18 19 and 21 तो रहें काने चाहिए कितनी 40 तो टोटल क्या रहा है मेरा 40 तो answer क्या होगा क्या होगा answer 40 तो इस तरीके जो questions solve करने है ठीक है तो यह मेरा question number 6 था so guys इस तरीके से आपको other questions भी solve करने है समझ कर ठीक है चलते है next so now tax sheet 5 that is known as logical sequence of words क्या भूलते हैं logical sequence of words now reading अब यहाँ पे क्या होगा of words दिये होंगे ठीक है अब इनको आपको इस तरीके से जमाना है इस तरीके से आपको जमाना है students थोड़ी सा मेरा गला ख़बाब है इस समय तो थोड़ी सा adjust करिएगा voice में कहीं कभी problem आता है इस समय थोड़ी सा support करिएगा थोड़ी सा समझिएगा तो इस स्टुडेंट्स तो केंडिडिट्स क्या करते हैं इनको में आप लोगो क्या करना है कि यह जो सेंटेंस है लॉजिकल सिक्वेंस आवड्स में आपको ग्रोप आवड्स दिया होंगे इसको meaningful order में क्या करना है सो करना है और correct sequence बताना ही कैसे यह events occur होंगे जैसी कि first example हमारे लिए करके दिया हुआ है reading, composition, writing, printing and binding तो इसको देख के पता चलता है solution पढ़ेंगे clearly the given words are arranged in order of events as they take place while making a book from the sequence तो जब आप book बनाते होगी उस समय का एक sequence क्या कर रहा है follow कर रहा है तो सबसे पहले आप क्या करते हो बताईए सबसे पहले आप करते हो writing क्या करते हो writing है ना आप book बना रहे हो है ना तो क्या करते हो सबसे पहले writing करते हो तो first option क्या हो गया writing ठीक है तीन आप उसके बाद क्या करते हो compostING अब उसको आप compose करते हो matter को अपना ठीक है right करने के बाद तीन आपने क्या क्या compose भी हो गया सबको set हो गया तो फिर क्या कर दिया उसकी sorry उसकी क्या कर दोगे printing कर दोगे है ना अब आपने लिख लिया, compose कर लिया, उसके बाद क्या करोगे, compose कर लिया, मतलब की meter को अच्छे सा arrange कर लिया, then उसके बाद आप क्या करोगे, printing करोगे, ठीक है, प्रिंट करने के बाद क्या होगे, paper से जाएंगे, तो paper से क्या करोगे, bind करोगे, जब bind कर लोगे, तो आप उसको composing compose के बाद वो क्या करेगा की print करेगा data को then वो क्या करेगा जब आपके papers निकलाएंग उसको bind करेगा then आपको वो reading के लिए लोगों तक पहुचाएगा तो इसका answer क्या होगा बताएए option number B option number B ओके नाओ नेस्ट कुस्चन एडल्ट एडलोसीन चाल्ड इंफैंट एजिंग तो यहां पर development stage बताईए होमन की ठीक है तो first होगी कौन सी stage आपकी infant first stage को क्या कहते हो आप infant ठीक है तो first तो आपका infant होगा ठीक तो fourth option किस किस में है इसमें first option इस पे तो यही कहीं answer होगा है ना B और एक मत वेटमनेट तो आपका answer कहां पे होने वाला है B और C में कहां होने वाला है B और C में क्योंकि fourth option कहां पे है B और C में ठीक है next confirm करते है next इसमें भी 3 दिया उसमें भी 3 दिया है next होगा एडलो सींट बच्चा छोटा सा था ठीक है जब वो क्या हुआ बच्चा पैदा हुआ सब्च्च को हम क्या बोलते infant then बच्चा थोली सा बड़ा हो गया तो उसे हम क्या कहने लगते है child तो थाड़ option उसमें भी थाड़ option उसमें भी दिया मतलब सही है चाइड के ब़ाद क्या हो जाता है वो edit zone कि सुरा वस्था में आजाता है to यहाँ पर ही option आपको पता चल जायएक यह वाला option सभी हो क्यों कि यह पर 5 दिया है और आपको पता है कि चाइल के बाद अगली स्टेज क्या होती अब एडलो सीन के बाद क्या होगा एडल्ट हो जाएगा अठारा उन्नीश साल को जाएगा तो क्यों हो जाएगा एडल्ट हो जाएगा तो उसके बाद क्या होगा फिर बढ़ापा भी आएगा एडल्ट हो गया तो है ना तो कौन सा option सही लग रहा आपको 4, 3 2, 1, 5 तो यह option क्या है आपका सही है चलते है next question की तरफ चलिए समझे है यहाँ पर ही है Sea, Revealed, Ocean, River and Glacier पाँच option दिये हैं Sea, Revealed, Ocean, River, Glacier आप इसको logical sequential जमाना है पता ही कैसे जमाएंगे सबसे पहले तो Glacier को जमाएंगे सबसे बढ़ा क्या होता है Glacier तो क्या बूलेंगे The Glacier lies at top in the ice form तो Glacier क्या होता है सबसे top में देखता है Ice form के form में ठीक है Then when it melts it divides into two small streams इसको bouncing जब Glacier को मैं ज़ता है तो यह two small streams में क्या हो जआता है divided हो जाता है है ना तो इसको हम क्या कहते है जब यह two stream में divide होता है alley है Sको क्या कहते है Rain poo L just क्या कीते है River Then severely joined more river in the the ground irradiator It जो है 돼्य़ा जो क्षह साधी जब्बस tree में होता है, river से मिलने जाना, ठीक है, तो then r perfectly क्या करेगा, river से मिलेगा, ठीक है, then river क्या करेगी, river चले जाएगी, जो नदिया नहीं है, river है, जो कहाँ पर चले जाएगा, sea में, then river के बाद कहाँ पर आप जाओगी, sea में, तो river go into the sea, and the sea फिर क्या करेगा बाद में join कर लेगा ocean को है ना अब sea तक पहुंचिए तो sea के बाद कहा चला जाएगा ये ocean में तो logical sequence क्या होना चाहिए बताइए third one let me come back तो क्या होगा इसका answer third one logical sequence तो समझेगा सबसे पहले आप glacier में गया glacier melt हुआ तो आपको क्या मिल गई वहाँ से small stream that is called regulate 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 के बाद आपने क्या किया river की तरफ move हो गई then river के बाद क्या हुआ कि river से वो चले गई इस तरीके से करना था next table tree wood seed plant पांच option दिये है table tree wood seed plant तो first option क्या होगा बताइए तो इसका logical अगर sequence जमाना है तो हमें पता है सबसे पहले क्या आया seeds आया सबसे पहले क्या आया beez आया बीज से आपका क्या बना seed के बाद आपका क्या बना plant ठीक है seed के बाद आपका क्या बना plant है थोड़ा सा बड़ा हुआ है पहले आपने क्या कि बीज लिए ठीक है उसके बाद क्या हुआ plant आया plant के बाद क्या होगा बताईए plant से आपको क्या मिलेगी लकडी मिलेगी क्या मिल सेट के वाद प्लांट आया यहां पे रप्र सब्सक्राइज से रवाद के अंतु कि honouration प्लांट बन गया, सब्सक्राइज का सब्सक्राइज sudah बतकर तो सबसे पहले सेट के वहु के जाएक या हूं प्लांट मिला, plant के बाद वो थोड़ी बड़ा हो गया, तो tree बन गया, tree से आपको क्या मिला, बताइए, tree से आपको लकडी मिले गया, लकडी का use आप किस में करोगे, table बनाने में या furniture बनाने में, ठीक है, इस तरीके सापको questions को solve करना है, आज मैं है talk sheet 4 और talk sheet 5 बे complete करा दिये, तो आपक कोई से अपनी copy में करना है, समझ कर करना है, कहीं कोई doubt है तो आप मुझसे comment करकर, youtube comment box पर पूर सकते हैं, so guys, आज के लिए इतना ही next session, फिर से मिलेंगे, एक नए concept के साथ, नए idea के साथ, तब तक लिए thank you, जैहन, जै भारत.